हाय एवरीवन, इस वीडियो में हम देखेंगे कि Terminal क्या होता है और शेल क्या होता है, Command Line Interface क्या होता है। ये सब अलग अलग नाम हैं, बेसिकली एक सिमिलर चीज़ है, बस अलग अलग तरह से हम लोग बोलते हैं। तो ये सब क्या है, इसका क्या महत्व है, क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों हम लोग इसको यूज़ करेंगे, ये सब कुछ हम इस वीडियो में देखेंगे। तो अभी तक आपने अगर जावास्क्रिप्ट कंप्लीट कर लिया है तो बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन। तो चलो इस वीडियो में हम देखते हैं बेसिकली जो Git एक टूल है उसको यूज़ करने के लिए हमें थोड़ा सा कमांड लाइन आना चाहिए, हमें थोड़ा सा Terminal यूज़ करना आना चाहिए। और आगे चल के जब हम रिएक्ट पढ़ेंगे तो वहाँ पर भी रिएक्ट या टेलविंड या सैस ये सब कुछ भी पढ़ेंगे तो हमें Terminal से थोड़ा बहुत इंटरेक्ट करना पड़ेगा। तो इसीलिए हम थोड़ा सा एक बार Introduction ले लेते हैं कि Terminal क्या होता है और हम कैसे उसको यूज़ करते हैं। तो बेसिकली एक कंप्यूटर को यूज़ करने के, एक कंप्यूटर के रिसोर्सेज को एक्सेस करने के लिए दो तरीके होते हैं। एक होता है Command Line Interface, एक होता है Graphical User Interface. तो जो नॉर्मली एक नॉर्मल यूज़र यूज़ करता है एज अ कंज्यूमर, जो हम यूज़ करते हैं एक लैपटॉप को या कंप्यूटर को या मोबाइल को, तो हम Graphical User Interface यूज़ करते हैं। उसको शॉर्ट में gui भी बोलते हैं, कुछ लोग gui भी बोल देते हैं, और Command Line Interface को CLI बोलते हैं। तो Graphical User Interface का क्या मतलब होता है कि हम चित्र देखेंगे और चित्र देख के उसके साथ इंटरेक्ट करेंगे, यानी कि पिक्चर्स के फॉर्मेट में कुछ ना कुछ रहेगा, उसके साथ हम क्लिक करके माउस का यूज़ करके, थोड़ा बहुत कीबोर्ड का यूज़ करके हम अपने एप्लीकेशन को यूज़ करेंगे। तो चलो अपने एक बार स्क्रीन पे आ जाते हैं, हम देखते हैं कि Graphical User Interface क्या होता है और हम कैसे Graphical User Interface का यूज़ करके अपने Files को या रिसोर्सेज को एक्सेस करते हैं। तो जैसे कि अभी मैं अपने डेस्कटॉप पे आ गया हूँ। अब यहाँ पर मुझे एक फोल्डर दिख रहा है, फोल्डर का आइकन, ये क्या है, एक चित्र है, तो इसको एक बोल सकते हैं हम लोग ग्राफिक है, ठीक है। तो हमारा जो सिस्टम है उसने हमारे लिए एक Graphical User Interface बना के दे दिया है। इसको अगर मैं डबल क्लिक करूंगा तो इसके अंदर जितनी Files हैं वो मुझे एक विंडो खुल के आएगी, उसके अंदर सारी Files या Folders जो भी हैं सब दिख जाएंगे। यहाँ पे अगर मैं एक बूट कैंप वाला फोल्डर अगर खोलना है मुझे तो कैसे खोलना होगा, हम डबल क्लिक करेंगे इस पर, ये फोल्डर खुल जाएगा और यहाँ पर उसका वो दिख रहा है कि किधर से किधर, मतलब किस फोल्डर के अंदर हैं हम अभी, web develop webdev YouTube के अंदर, फिर बूट कैंप वाले फोल्डर के अंदर है। और फिर उसके अंदर अगर मुझे जावास्क्रिप्ट प्रोजेक्ट्स ये वाला फोल्डर खोलना है तो इसके अंदर मैं आ जाऊंगा इस तरह से मैं खोल के। अगर मैं चला जाता हूँ यहाँ से वीडियोस फोल्डर में, ठीक है, यहाँ पे ये वीडियोस दिख रहा है, मैं डायरेक्टली इस पर क्लिक कर दूंगा, मैं वीडियोस फोल्डर में चला जाऊँगा। तो यहाँ पर ये वीडियोस फोल्डर खुल गया है। अब इसके अंदर बहुत सारी Files हैं, कुछ वीडियोस भी हैं। तो अगर मैं इस वीडियो को प्ले करना है मुझे तो मैं डबल क्लिक करूंगा और ये प्ले हो जाएगी, ठीक है। ये प्ले होने लगी वीएलसी प्लेयर के अंदर। वीएलसी प्लेयर के अंदर इसलिए प्ले हो रही है क्योंकि हमने डिफ़ॉल्ट प्लेयर सेट कर रखा है। अगर हम और भी किसी फोल्डर के अंदर जाएंगे तो ये सारी वीडियोज़ हैं, इसको हम प्ले कर सकते हैं।
अब यही सेम काम हम Command Line Interface का यूज़ करके भी कर सकते हैं। तो Command Line Interface हमें कहाँ मिलेगा, किधर से हम आ, मतलब कमांड लाइन फेस को एक्सेस करेंगे। Graphical User Interface तो बहुत ही ऑब्वियस है, दिखता है हमें, हम यूज़ कर पाते हैं। तो Command Line Interface के लिए हमें आ, ये विंडोज़ के अंदर हमें दो ऑप्शंस मिलते हैं। एक तो होता है सीएमडी, बहुत नाम सुना होगा, कमांड प्रॉम्प्ट, ये सीएमडी होता है। और एक दूसरा है, ये नया आया है विंडोज़ के अंदर ही, उसका नाम है, यहाँ पे अगर हम एरो क्लिक करेंगे इस एरो के ऊपर तो ये विंडोज़ powershell, तो ये एक दूसरा ऑप्शन है, ठीक है। ये हमारा जो पूरा सॉफ्टवेयर है, ये पूरा सॉफ्टवेयर हम इसको बोल सकते हैं कि ये एक Terminal है, ठीक है। ये एक Terminal है, उसमें दो अलग अलग तरह के शेल्स हैं। शेल एक आ, कौन सा, एक powershell है और एक कमांड प्रॉम्प्ट है, ठीक है। कमांड प्रॉम्प्ट वाला शेल है, ये एक कमांड प्रॉम्प्ट का शेल है या सीएमडी है, शॉर्ट में सीएमडी बोलते हैं। तो दो अलग अलग तरह के शेल्स हैं, लेकिन यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो एक और शेल है, अज्योर क्लाउड शेल, तो इसको नहीं यूज़ करेंगे हम हम मेनली इसको विंडोज़ powershell को यूज़ करेंगे। सीएमडी थोड़ा सा पुराना है, उतना ज़्यादा फीचर्स इसमें नहीं है। जो विंडोज़ powershell है वो थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है, लेकिन ये भी एकदम अल्टीमेट नहीं है, इसमें भी हर एक कमांड्स नहीं रहती हैं। हम लोग अल्टीमेटली यूज़ करेंगे Git बैश, ठीक है, bash shell. वो शेल इसके अंदर हमें नहीं मिलेगी, उसको हमें अलग से इंस्टॉल करना होगा। जब हम नेक्स्ट वीडियो में Git को पढ़ेंगे उसी के साथ हम उस bash shell को भी इंस्टॉल कर लेंगे। तो वहाँ पर सब सारी कमांड्स रहती हैं जो कि एक शेल के अंदर होनी चाहिए, एक Terminal के अंदर होनी चाहिए। तो वो अभी ये जो हमारा शेल है ये विंडोज़ के ऊपर है, विंडोज़ के ऊपर बेस्ड है, बेसिकली डॉस के ऊपर बेस्ड होता है, ठीक है। लेकिन जो हमारा Git बैश का शेल है वो लिनक्स के ऊपर बेस्ड होता है। तो जो सारे ऑनलाइन जो सर्वर्स होते हैं उसमें लिनक्स का ही शेल मिलेगा हमें, तो इसीलिए हम इसको नहीं यूज़ करेंगे। ये powershell को हम बस थोड़ा सा Introduction के लिए देख रहे हैं कि हम इसका यूज़ करके चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो ये कुछ यहाँ पे लिख के आ रहा है, जैसे पी एस लिखा है, फिर सी लिखा है और यूजर्स procodrr का प्रो को बस इतना ही लिखा है। तो ये बता रहा है कि तुम सी ड्राइव के अंदर, जैसे अगर मैं एक बार ये खोल लूँ साइड में, ठीक है, मैंने ऑलरेडी खोल रखा था तो दूसरा विंडो खोलने की ज़रूरत नहीं है। यही अगर मैं खोल लूँ, यहाँ पे अगर दिस पीसी के अंदर जाऊँ तो यहाँ पे एक सी ड्राइव है, है ना। तो ये बोल रहा है कि तुम सी ड्राइव के अंदर एक यूजर्स फोल्डर है, उस फोल्डर के अंदर एक प्रोको फोल्डर है, उस फोल्डर के अंदर तुम हो अभी, ठीक है। तो यहाँ पे सी ड्राइव मैंने खोल लिया और यहाँ पे यूजर्स नाम से फोल्डर है और उसके अंदर एक प्रोको नाम से फोल्डर है। तो अभी मैं इस फोल्डर के अंदर हूँ, अब इस फोल्डर के अंदर बहुत सारे Folders हैं, जैसे कि वीडियोस फोल्डर है, पिक्चर्स फोल्डर है और डेस्कटॉप फोल्डर है। तो और डेस्कटॉप के ऊपर हमारा ये वाला फोल्डर है। अगर हम यहाँ पे डेस्कटॉप खोलेंगे तो वहाँ पे एक ही फोल्डर हमने क्रिएट किया, webdev यूट्यूब। तो यहाँ पर भी हम आगे पीछे Folders में जा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हम यहाँ पर अगर मुझे पीछे जाना है, जैसे मैंने procodrr फोल्डर खोल लिया है तो उसके पीछे जाना है अगर, तो इस तरह से मैं पीछे चला जाऊँगा, इस तरह से मैं पीछे चला जाऊँगा और मैं पीछे आ गया। और अगर डबल क्लिक करता जाता हूँ तो इस तरह से मैं आगे चला जाता हूँ। और अगर मुझे ये डेस्कटॉप यहाँ से खोलना है तो डेस्कटॉप फोल्डर में खोल लूँगा, फिर अपने यूट्यूब खोल लूँगा, फिर उसके अंदर की सारी Files दिख जाएंगी। तो वो सेम चीज़ हम यहाँ पे भी कर सकते हैं। तो अभी हम देखेंगे कि इस प्रोको फोल्डर के अंदर कितनी सारे Folders या Files हैं, ठीक है। तो ये देखने के लिए हमें एक कमांड रन करनी होती है ls। ls का मतलब लिस्ट, शॉर्ट फॉर्म में समझ लो लिस्ट कर दो जितने सारे Files या फोल्डर हैं, ठीक है। कोई भी कमांड याद करने की ज़रूरत नहीं है, अपने आप याद हो जाएगी जब भी ज़रूरत पड़ेगी। ये वीडियो देख लेना, नहीं तो तुम नोट्स बना सकते हो। ज़्यादा कमांड्स नहीं रहेंगी, ज़्यादा से ज़्यादा छः सात आठ या दस कमांड रहेंगी बस, ठीक है। तो ls करेंगे तो इसके अंदर के जितने भी Folders हैं वो सारे यहाँ पे लिस्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे अगर हम देखें, मैं सीधा प्रोको के अंदर आता हूँ, यहाँ पे देखो जितने Folders थे, Folders या Files जितनी भी थी वो सारे यहाँ पे लिस्ट हो गए हैं। मैं इसको साइड में एक साइड में कर देता हूँ और इस चीज़ को एक साइड में कर देता हूँ। तो ये हमारा Graphical User Interface, ये हमारा Command Line Interface, ठीक है। तो यहाँ पे जितनी Files या Folders दिख रहे हैं वही सारे Files या Folders यहाँ पे भी हैं, ठीक है। ये देखो वीडियोस फोल्डर है, यहाँ पे यहाँ पे भी वीडियोस फोल्डर है, यहाँ पे बैश हिस्ट्री और Git कॉन्फ़िग इस तरह से Files हैं, यहाँ पे भी Files हैं, यहाँ पे डॉट वी एस कोड है, यहाँ पे भी डॉट वी एस कोड है। तो सारी Files यहाँ पे हमें लिस्ट कर एल एस करने से यहाँ पे लिस्ट हो जाती हैं सारी Files. अब मान लो कि मुझे वीडियोस फोल्डर के अंदर जाना है तो मैं यहाँ पे डबल क्लिक करूंगा, मैं वीडियोस फोल्डर के अंदर आ जाता हूँ। और इधर मुझे अगर वीडियोस फोल्डर में जाना है तो मैं करूंगा सी डी। सी डी का मतलब होता है चेंज डायरेक्टरी। इस तरह से डायरेक्टरी एक फोल्डर को बोलते हैं, एक कोई भी फोल्डर है उसको हम डायरेक्टरी बोल सकते हैं, ठीक है। तो हम लिखेंगे सी डी और चेंज डायरेक्टरी, या मतलब समझ लो कि एक दूसरी डायरेक्टरी में हम जाने के लिए बोल रहे हैं सी डी, और फिर यहाँ पे लिखेंगे वीडियो। केवल वी I D लिख के अगर टैब दबाते हैं तो ऑटोमेटिकली वो सजेशन देके कंप्लीट कर देगा, ऑटो कंप्लीट होता है यहाँ पे। तो हम टैब दबाएंगे, ऑटोमेटिक वीडियोस यहाँ पे लिख जाएगा और हम एंटर अगर प्रेस करेंगे तो हम वीडियोस फोल्डर में अब आ गए हैं। अब प्रोको फोल्डर में नहीं है। मैं कंट्रोल यहाँ पे अगर कंट्रोल एल प्लस प्रेस करूंगा तो ये सारा जो यहाँ पे हमने पुराना प्रिंट किया था वो सारा कुछ क्लियर हो जाएगा। कंट्रोल एल अगर मैं करता हूँ तो क्लियर हो जाएगा। हालांकि क्लियर नहीं होता है, एक तरह से स्क्रॉल हो जाता है। अगर हम स्क्रॉल करेंगे तो फिर से आ जाएगा, तो एक तरह से पूरा का पूरा स्क्रॉल हो जाता है ताकि हमारी स्क्रीन एकदम से साफ हो जाए। तो अभी मैं वीडियोस फोल्डर के अंदर आ गया हूँ। अब अगर मैं फिर से एल एस करता हूँ एक बार, तो यहाँ पे मुझे फिर से सारी फाइल्स दिख रही हैं जो कि वीडियोस फोल्डर के अंदर है। Dot gallery, Adobe Premiere Pro और ये सारी करके फाइल्स हैं। यहाँ पे एक वीडियो है जावास्क्रिप्ट ट्रेलर, ये करके वीडियो है। तो अगर मुझे ये वीडियो प्ले करना है तो कैसे प्ले करूंगा मैं यहाँ पे? इस वीडियो को प्ले करने के लिए Terminal के अंदर, मतलब Terminal बोल रहा हूँ, powershell के अंदर मुझे बस केवल इसका नाम लिख देना होता है। मैं अगर लिखता हूँ यहाँ पे जावास्क्रिप्ट और ये पूरा नाम आ जाएगा और प्रेस करूंगा एंटर, तो ये वीडियो प्ले हो गई। ठीक है, तो इस तरह से हम Command Line Interface का यूज करके भी वीडियो प्ले कर सकते हैं और यहाँ पे Graphical User Interface का यूज करके भी वीडियो प्ले कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने इस powershell के अंदर वीडियो प्ले कर दिया है, लेकिन जो हमारा Git बैश होगा, जो बैश वाला शेल होगा, उसके आगे हमें लिखना होगा स्टार्ट और फिर फाइल का नेम, तब प्ले होगा। तो अलग अलग शेल में कमांड्स डिफरेंट हो जाती हैं, इसीलिए सारे सर्वर्स में एक ही एक ही वो होता है, क्या बोलते हैं, नाम भूल गया, एक ही शेल होता है, एक ही तरह का Terminal मिलता है जो कि होता है लिनक्स बेस्ड, और उसमें सब में एक ही तरह की कमांड्स चलती हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग Git बैश इंस्टॉल करेंगे, उसके साथ साथ हम लोग Git भी देखेंगे क्या होता है और Git की जो कमांड्स होती हैं जो कि यहाँ पे सपोर्टेड नहीं है वो भी देखेंगे। अब अगर मुझे एक फोल्डर बनाना है कोई, अगर मुझे यहीं पर कोई फोल्डर बनाना है, चलो एक बार हम और एक दो फाइल्स ओपन करके देख लेते हैं। एक बार मैं सी डी डॉट डॉट, अच्छा हाँ, अगर मुझे पीछे जाना है तो कैसे मैं जाऊँगा? जैसे यहाँ पर मुझे अभी वीडियोस फोल्डर में आ गया हूँ, फिर से मुझे प्रोको फोल्डर में जाना है, यानी कि procodrr में बोल देता हूँ, procodrr फोल्डर में जाना है। आपके केस में आपका नाम हो सकता है यहाँ पे हो। तो इस फोल्डर में अगर मुझे पीछे जाना है फिर से, तो इस कमांड लाइन के अंदर मैं कैसे जाऊँगा, C D dot dot slash, इस तरह से अगर हम कर देंगे, डबल डॉट कर देंगे, तो ये बोल रहा है कि पीछे चले जाओ एक स्टेप। तो हम एक स्टेप पीछे आ गए हैं। यहाँ पर जो वीडियोज लिखा था वो गायब होके यहाँ पे केवल procodrr आ गया, फिर उसके बाद ऐसे एरो आ गई है। ठीक है, तो इसका मतलब मैं एक बार फिर से कंट्रोल एल दबा देता हूँ ताकि पूरा क्लियर हो जाए ऊपर का। और फिर से हम यहाँ पे देख सकते हैं अलग अलग फाइल्स हैं। यहाँ पे एक पिक्चर्स, फाइल्स नहीं Folders हैं, तो Folders बोल सकते हो या डायरेक्टरीज भी बोल सकते हो। तो यहाँ पर एक पिक्चर्स नाम से डायरेक्टरी है। अगर हम करें सी डी पिक्चर्स, तो ये पिक्चर्स वाली डायरेक्टरी में हम चले जाएंगे। मैं एक बार एंटर प्रेस करूंगा तो पिक्चर्स वाली डायरेक्टरी में आ जाएंगे। और यहाँ पे अगर मैं एल एस करूँ तो एल एस के बाद ये सारी फाइल्स लिस्ट हो जाएंगी यहाँ पे। और इसके अंदर अगर हम स्क्रीनशॉट्स अगर हम आ, उस वाले फोल्डर में जाएं, सी डी स्क्रीनशॉट्स, अगर हमें एक आ, दो फोल्डर में डायरेक्टली, मतलब डायरेक्टली हमें एक हर बार कोई सी डी करने की ज़रूरत नहीं है। हम चाहें एक बार मैं पीछे जाके दिखा देता हूँ, सी डी डॉट डॉट स्लैश, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं सी डी पिक्चर्स करूँ, पिक्चर्स ये मैंने कर दिया, और फिर यहाँ पे मैं अगर लिखूँ स्क्रीनशॉट्स तो यहाँ पे मैं दोनों फोल्डर में एक साथ घुस सकता हूँ, ठीक है। अभी मैं यहाँ पे हूँ प्रोको फोल्डर में, सीधा स्क्रीनशॉट फोल्डर में चला जाऊँगा। तो ये मैं एंटर करता हूँ और ये स्क्रीनशॉट फोल्डर के अंदर मैं आ गया हूँ। यहाँ पे अगर हम एलएस करेंगे तो ये सारी फाइल्स यहाँ जो है यहाँ पे लिस्ट हो जाएंगी। एक बार मैं फिर से एलएस कर देता हूँ तो ये सारी फाइल्स लिस्ट हो गई। अब मुझे स्क्रीनशॉट वाला वो खोलना है, तो यहाँ पे अगर हम नंबर लिखेंगे तो नहीं आएगा, क्योंकि इस फाइल के, ये फाइल का जो नाम है ये ये चीज़ नहीं है, फाइल का ये फाइल साइज है, ठीक है। इस फाइल का नाम जो है ये स्क्रीनशॉट है। अगर मैं यहाँ पे पिक्चर्स खोल के दिखाऊं और स्क्रीनशॉट अगर खोलूं तो ये है, इस फाइल का नाम स्क्रीनशॉट है। तो इसको ओपन करने के लिए हमें लिखना होगा स्क्रीन, ठीक है। स्क्रीनशॉट लिख के ऐसे टैब दबाएंगे तो ऑटोमेटिक इसका नाम आ जाएगा। और मैं अगर एंटर प्रेस करूंगा तो ये फाइल हमारी इस फोटोज़ ऐप में खुल जाएगी, जो इसका फोटोज़ ऐप होता है ना ये विंडोज़ का, वहाँ पे डायरेक्टली ये हमारी फाइल खुल जाएगी। तो हमने देख लिया अलग अलग तरह की फाइल्स हम कैसे खोल सकते हैं अपने इस Command Line Interface का यूज़ करके, CLI का यूज़ करके। तो ये हो गया, हम फाइल्स खोल रहे हैं। अभी अगर मुझे कोई फोल्डर बनाना है, मान लो इसी स्क्रीनशॉट्स फोल्डर के अंदर मुझे कोई फोल्डर बनाना है, तो उसके लिए कमांड होती है Make Directory, लेकिन पूरा नाम नहीं मैं लिखना होता, हमें लिखना होता है M K D I R. M K D I R लिख के हम डायरेक्टरी का नाम अगर लिखेंगे, मैं हेलो बस इतना ही लिख देता हूँ, तो इस हेलो के नाम से एक फोल्डर बन जाएगा। आप लोग देखना स्क्रीनशॉट फोल्डर के अंदर बनेगा सीधा, और यहाँ पे ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगा। मैं ऐसा करके एंटर प्रेस करता हूँ, ये देखो हेलो नाम से फोल्डर यहाँ पे बन गया। तो ये होता है कमांड लाइन का जादू, मतलब हम हर एक चीज़ कर सकते हैं, केवल यही नहीं, लगभग हर एक चीज़ कर सकते हैं जो कि हम कमांड लाइन, जो कि हम Graphical User Interface का यूज़ करके कर सकते हैं, और उससे ज़्यादा भी चीज़ें कर सकते हैं। हमें जब हम Command Line Interface का यूज़ करते हैं तो हमें और भी ज़्यादा एक्सेस मिलती है, और भी ज़्यादा पावर मिलती है, और भी ज़्यादा चीज़ें कर सकते हैं। लेकिन अभी तो हमें देख के लग रहा है ये तो ऑटो में <laughs> वैसे ही स्लो करने का काम है, ठीक है। हमें लग रहा है कि ये फास्ट करने की बजाय या हेल्प करने की बजाय और स्लो करवाता है। और बहुत ज़्यादा ज़्यादातर लोग ये जो Command Line Interface है वो फास्ट होने के लिए यूज़ करते हैं, और एक्चुअल में फास्ट होता है ये जब हमारी प्रैक्टिस हो जाती है, हर एक कमांड से याद हो जाती है। तो जैसे कि अभी यहाँ पे फोल्डर बनाना है तो आप कैसे बनाएंगे, राइट क्लिक करके न्यू क्लिक करते हैं या और इस तरह से फोल्डर बनाते हैं, नहीं तो फिर कंट्रोल शिफ्ट एन करके इस तरह से भी फोल्डर बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा स्लो नहीं है, लेकिन ये जो Command Line Interface है उसमें बहुत ही ज़्यादा पावर्स हैं। मैं देखता हूँ एक बार मैं ये दो दो Folders बन सकते हैं कि नहीं। मैं हेलो डब्लू लिख देता हूँ, ठीक है, वर्ल्ड लिख देता हूँ और हाई लिख देता हूँ। देखते हैं दो दो Files बनेंगी कि नहीं। दो दो Folders यहाँ पे नहीं बन रहे हैं, लेकिन जो हम चाहें तो दो दो तीन तीन या मल्टीपल Files क्रिएट कर सकते हैं, लेकिन ये कमांड इसमें सपोर्ट नहीं करती है। हमारे powershell के अंदर एक टच कमांड, मतलब एक टच कमांड होती है। अगर मैं यहाँ पे टच लिखूँ और मैं इंडेक्स dot H T M L लिखूँ तो ये बोलेगा ये कमांड नहीं, touch command is not recognised. तो इस तरह से हम जब बैश इंस्टॉल करेंगे तो उसमें ये टच कमांड सपोर्टेड रहेगी, तो उसका ये टच कमांड का यूज़ करके हम मल्टीपल फाइल्स को एक साथ क्रिएट कर सकेंगे, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होता है एक्चुअल में जब हम अच्छे से यूज़ करना सीख जाएंगे। लेकिन फ्रंट एंड में हमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, बहुत ज़्यादा मास्टर करने की ज़रूरत नहीं होती है, बेसिक यूज़ करना आ जाता है तो फिर हम हम कंफर्टेबल हो जाते हैं। लेकिन अगर फ्यूचर में अगर तुम्हें बैक एंड भी सीखना है और एक मस्त डेवलपर बनना है तो terminal सीखना ज़रूरी होता है। तो अभी इतना जो भी बेसिक हम लोग देख रहे हैं उतना आप लोग सीख लीजिए। तो ये हो गया। अब मान लो हमें कोई भी फोल्डर को डिलीट करना है या फाइल को डिलीट करना है, जैसे कि ये हेलो वाली फाइल हमने अभी फोल्डर क्रिएट किया है, इसको हमें अगर डिलीट करना है तो कैसे डिलीट करेंगे? हम लिखेंगे आर एम, ठीक है, आर एम का मतलब रिमूव, और फिर हम हेलो लिख देंगे, हेलो, और टैब दबा देंगे तो ऑटोमेटिक ये फोल्डर डिलीट हो जाएगा। अगर हम फाइल को डिलीट करना चाहें तो मैं लिखता हूँ आर एम और मैं लिखूँगा स्क्रीनशॉट, ठीक है, तो ये फाइल डिलीट हो जाएगी। ये फाइल डिलीट हो जी हो गई है और ये परमानेंटली डिलीट हुई है, यानी कि ये यहाँ रिसाइकल बिन में नहीं आएगी, ठीक है। यहाँ पे देखो हमने हेलो फोल्डर डिलीट किया, वो भी रिसाइकल बिन में नहीं आया, और हमने फाइल भी डिलीट कर दी स्क्रीनशॉट वाली, वो भी यहाँ पे नहीं आई है। तो थोड़ा सा खतरनाक होता है, रिसाइकल बिन में नहीं आएगा, ठीक है, थोड़ा सा वो होता है, हम लोग रिस्टोर नहीं कर पाएंगे। अगर नॉर्मली डिलीट किए होते Graphical User Interface का यूज़ करके तो रिसाइकल बिन में चला जाता है। तो ये हो गई कुछ बेसिक कमांड्स, लेकिन इतनी ही कमांड्स नहीं होती हैं, और भी कमांड्स होती हैं। एक दो कमांड मैं दिखा देता हूँ, जैसे कि हम इसका यूज़ करके सीधा VS Code open कर सकते हैं। तो एक बार मैं किसी अपने प्रोजेक्ट वाले फोल्डर में जाता हूँ, तो उस उसमें जाने के लिए हमें और पीछे जाना होगा। मुझे दो Folders पीछे जाना है, एक स्क्रीनशॉट और पिक्चर्स। इसके अंदर मैं प्रोको के अंदर जाना चाहता हूँ, तो मैं करूँगा C D dot dot slash dot dot slash, दो बार कर दूंगा तो ऑटोमेटिक ये दो Folders पीछे चला जाएगा। अब यहाँ पे मैं लिखूंगा डेस्कटॉप, सी डी डेस्कटॉप, ये करूँगा, और इसके अंदर हमारा एक फोल्डर है वेब, webdev यूट्यूब। तो मैं दो Folders का नाम एक साथ बता सकता हूँ और एक साथ ही मैं उस उन दोनों Folders में चला जाऊँगा। और मैं चाहता तो और भी Folders का नाम यहाँ पे मैं लिख सकता था, जैसे कि मुझे पता है, मुझे याद है तो मैं लिख सकता हूँ। अगर आपको याद नहीं तो आप एल एस कर दीजिए, तो यहाँ पे जितने भी Folders हैं यहाँ पे दिख जाएंगे क्या क्या Folders हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैं जाना चाहता हूँ जैसे कि बूट कैंप, ठीक है, बूट कैंप, और बूट कैंप के अंदर एक जावास्क्रिप्ट प्रोजेक्ट्स नाम से फोल्डर है। पहले बूट कैंप में ही जाते हैं और ऐसे नहीं जाएंगे, हमें लिखना होगा सी डी। मैंने बिना सी डी लिए लिख दिया था, मतलब लिए लिख दिया था, मतलब बिना सी डी लिखे मैंने प्रेस कर दिया था। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ बूट कैंप, तो ये बूट कैंप फोल्डर में आ गया, एक बार फिर से एलएस करता हूँ। अब यहाँ पे जावास्क्रिप्ट प्रोजेक्ट्स, ये दो Folders हैं, ठीक है, मतलब एक जावास्क्रिप्ट फोल्डर है और एक जावास्क्रिप्ट प्रोजेक्ट्स फोल्डर है। तो मैं अगर लिखता हूँ सी डी जावास्क्रिप्ट और मैं टैब दबाता हूँ तो ये तो जावास्क्रिप्ट फोल्डर में चला जाएगा, लेकिन मुझे मुझे जाना है जावास्क्रिप्ट प्रोजेक्ट्स वाले फोल्डर में। तो अगर किसी भी फाइल के इस नाम में स्पेस है तो हमें एक स्ट्रिंग के अंदर लिखना होता है यहाँ पे। तो यहाँ पे हम लिखेंगे जावास्क्रिप्ट और इसके अंदर हम ये स्लैश हटा के प्रोजेक्ट्स अगर लिख देते हैं और टैब दबा दे के दबा के एंटर कर देंगे तो हम जावास्क्रिप्ट प्रोजेक्ट्स के अंदर चले जाएंगे। और यहाँ पे अगर हम एल एस करेंगे तो इतनी सारी जितने प्रोजेक्ट्स हैं सारे यहाँ पे लिस्ट हो जाएंगे। और फिर से मैं सी डी करता हूँ एक बार ज़ीरो टू इस वाले फोल्डर में, फोकस ऑन टुडे का जो सेकंड पार्ट वाला था उसमें मैं करता हूँ और टैब अगर दबाऊंगा ऑटोमेटिक फोल्डर का नेम आ जाएगा। और देखो ये फाइल का जो मतलब हमारे लोकेशन का जो डायरेक्टरी का वो है पूरा पाथ है कितना लंबा हो गया है। तो आ, कोई बात नहीं, इतना लंबा हो गया है, ठीक है। तो आ, इस फोल्डर के अंदर आ गया हूँ। अगर मुझे यहाँ पे वी एस कोड खोलना है तो मैं लिखूंगा कोड और डॉट। कोड डॉट का मतलब है इसी फोल्डर के अंदर वी एस कोड ओपन कर दो। जैसे कि हम इस फोल्डर के अंदर जाके राइट क्लिक करके करते हैं ओपन इन वी एस कोड, इस तरह से, ठीक है, ओपन विथ वी एस कोड या ओपन इन वी एस कोड। तो ये देखो हमारा फोल्डर पूरा वी एस कोड के अंदर ओपन हो गया। तो ये हो गया एक हमारा काम का कमांड जो कि हम यूज़ कर सकते हैं और हम सीधा वहाँ पे मतलब वी एस कोड ओपन कर सकते हैं। तो ये हो गया। और एक और कमांड होती है P W D. P W D का मतलब होता है प्रिंट वर्किंग डायरेक्टरी। तो ये क्या करता है, वही जो तुम अभी करंट डायरेक्टरी में हो उसका पाथ प्रिंट कर देता है, ठीक है। ये पाथ लिख के आ रहा है और तुम इस डायरेक्टरी में हो, ये प्रिंट कर दिया। हालांकि यहाँ पे ये डॉट डॉट लिख दिया, लेकिन ये वही करंट डायरेक्टरी को प्रिंट कर देता है, किस पाथ पे हो, किस लोकेशन पे हो, वो प्रिंट कर देता है। तो यहाँ पे तो हमें प्रिंट करने की ज़रूरत नहीं, यहाँ पे हमें तो दिख ही रही है पूरा एज इट इज़. लेकिन जो वो होता है जिससे बैश होता है ना, तो वहाँ पर हमें दिखता नहीं, वहाँ पे आधा ही दिखता है। तो ये हो गई कुछ बेसिक कमांड्स जो कि हम एक CLI के अंदर यूज़ करते हैं। और कुछ कुछ कमांड्स यहाँ पे नहीं काम करती हैं इस powershell के अंदर, ये विंडोज़ का खुद का है, ठीक है। तो हम जब गिट बैश इंस्टॉल करेंगे तो वहाँ पे काम करेंगी। जैसे कि एक हो गया आ, आ, कौन सा टच कमांड नहीं काम करती है, और एक एम वी कमांड नहीं काम करती है। एम वी का यूज़ करके हम बेसिकली Folders को मूव करते हैं या रीनेम करते हैं, ठीक है। तो वो कमांड नहीं काम करती है। हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे कैसे एक फ़ाइल को रीनेम भी कर सकते हैं हम अपने Terminal का यूज़ करके। तो यहाँ पर अगर हम उस कमांड को रन करेंगे तो यहाँ पे एरर आ जाएगी, वो कमांड यहाँ पे सपोर्टेड नहीं है। तो इस वीडियो से हमें इतना आइडिया लेना है कि हम एक Command Line Interface का यूज़ करके कोई भी चीज़ कर सकते हैं, लेकिन हमें हर एक चीज़ नहीं करनी है अभी के लिए। हम नॉर्मली Graphical User Interface ही यूज़ करेंगे, लेकिन कुछ कुछ चीज़ें हैं जो कि बिना Terminal का यूज़ किए नहीं की जा सकती हैं, उसको यूज़ करने मतलब उस केस में हम Terminal का यूज़ करेंगे। जैसे कि कुछ कुछ सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो कि उनको इंस्टॉल करोगे तो तुम्हें मिलेगा बस केवल इतना ही, ठीक है। एक Terminal मतलब एक तुम्हें Command Line Interface मिल जाएगा, एक Terminal जैसा मिल जाएगा और उसी के अंदर तुम्हें अपना सारा काम करना है। उसमें से एक सबसे पॉपुलर सॉफ्टवेयर है जो कि हम यूज़ करेंगे, उसका नाम है नोड। जैसे कि मैंने यहाँ पे नोड ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जब भी ज़रूरत पड़ेगी मैं एकदम स्टार्टिंग से इंस्टॉल करके दिखाऊंगा, लेकिन मैं एक बार दिखा देता हूँ। नोड जो ऐप है वो कुछ इस तरह से दिखती है, बस यही है नोड, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं है, यहाँ पे बस इतना ही है। यहाँ पे इसी के अंदर तुम्हें जो भी करना है करो। और ये बहुत ही अच्छी बात है कि यहाँ पे हम जावास्क्रिप्ट रन कर सकते हैं। अगर हम फाइव प्लस सेवन करेंगे तो इसका रिजल्ट आएगा, आउटपुट आएगा एकदम से। अगर हम कॉन्सोल डॉट लॉग करेंगे ना, जो कि हमने आज तक पढ़ा है कॉन्सोल डॉट लॉग, तो ये देखो बस इतना अगर करेंगे तो बता रहा है एक फंक्शन है। अगर इसके अंदर हम कोई भी चीज़ प्रिंट करवाएंगे, जैसे कि सिक्स इंटू टू, तो ये इसका रिजल्ट ट्वेल्व आ जाएगा ऑटोमेटिक प्रिंट होके। और ये अनडिफाइंड क्या आ रहा है, उसका रिटर्न वैल्यू। तो ये जो नोड है वो भी एक Command Line Interface का एग्जांपल है, वो एक CLI है, वो एक Graphical User Interface नहीं है। उसके अंदर हम चीज़ों को क्लिक करके एक्सेस नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ये उसके अंदर हमें अगर कुछ करना है तो हमें कमांड रन करके ही करना होगा, हमें कोड लिख के करना होगा। तो ये एक नोड एग्जाम्पल है बहुत ही अच्छा, जो कि हम आगे आने वीडियोज़ आगे आने वाले वीडियोज़ में इंस्टॉल भी करेंगे और यूज़ भी करेंगे जब हम रिएक्ट पढ़ेंगे। नहीं तो जब हम लोग आ, कुछ भी, मुझे लगता है कि जब हम लोग टेलविंड पढ़ेंगे तभी हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा नोड जेएस, तो तब मैं इंस्टॉल करके दिखाऊंगा एकदम अच्छे से। और बहुत मुश्किल नहीं होता, एक exe फाइल है उसको इंस्टॉल कर लो, मतलब सीधा डाउनलोड करो, डबल क्लिक क्लिक करो, इंस्टॉल हो गया, ठीक है। तो ये हो गया एक मतलब हमारा CLI क्या होता है, कैसे काम करता है, कैसे हम उसका यूज़ करके बेसिक चीज़ें कर सकते हैं, ठीक है। तो आगे आने वाली वीडियोस में हम थोड़ा बहुत यूज़ करेंगे CLI, तो आप उसके साथ कंफर्टेबल रहना, ज़्यादा मुश्किल वाली चीज़ है नहीं, बहुत ही सिंपल चीज़ है। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ आपको Command Line Interface या Terminal या शेल थोड़ा सा अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर इन दोनों में डिफरेंस नहीं समझ आया तो कोई बात नहीं। जैसे कि मैंने बोला कि इन मतलब ये हमारा जो Terminal होता है उसके अंदर अलग अलग शेल्स होती हैं, जो कि मैंने यहाँ पे दिखाई। जैसे कमांड प्रॉम्प्ट एक अलग तरह की शेल है, एक अजूर क्लाउड का शेल है, ठीक है, शेल। तो ये जो हमारा पूरा सॉफ्टवेयर है जिसके अंदर अलग अलग तरह के शेल्स चलते हैं, वो पूरा सॉफ्टवेयर Terminal कहलाता है। उसके अंदर अलग अलग तरह के सॉफ्टवेयर होते हैं, उसको हम शेल बोल सकते हैं। अलग अलग शेल के अंदर अलग अलग तरह की कमांड्स होती हैं, लेकिन जो सबसे पॉपुलर शेल होता है वो होता है bash shell, ठीक है, जो कि लिनक्स के ऊपर बेस्ड होता है। वो हम नेक्स्ट वीडियो में इंस्टॉल करेंगे, Git बैश इंस्टॉल करेंगे।
और नेक्स्ट वीडियो से हम लोग Git भी समझेंगे क्या होता है, और जो एक दो कमांड यहाँ पे नहीं चल रही थी हम वहाँ पे चला के देखेंगे, टच कमांड चला के देखेंगे, एम वी कमांड चला के देखेंगे यानी कि रिनेम करने के लिए। और फिर हम समझेंगे Git क्या होता है और कैसे हम Git का यूज़ करके अपने प्रोजेक्ट को अच्छे तरह से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपका कोई भी डाउट या कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, और अगर आप चाहें तो Telegram group भी ज्वाइन कर सकते हैं। आपको डिस्क्रिप्शन में Telegram group का लिंक मिल जाएगा, आप जाके वो Telegram group ज्वाइन कर लो और वहाँ पे अपने कोई भी डाउट कोई भी क्वेश्चन भी पूछ सकते हो। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन मुझसे डायरेक्टली पूछना है तो हम लोग हर संडे लाइव करते हैं गूगल मीट पे, आपको उस संडे लाइव का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में ही मिल जाएगा। आप लोग संडे को रात आठ बजे ज्वाइन कर सकते हो उस मीट में और कोई भी क्वेश्चन आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी, आपको Terminal समझ में आ गया होगा, Command Line Interface समझ में आ गया होगा, Graphical User Interface जिसको gui भी शॉर्ट में बोलते हैं तो वो भी समझ में आ गया होगा क्या होता है, इन दोनों में डिफरेंस भी समझ में आ गया होगा। तो आ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।